Work energy theorem के हिसाब से हम किसी भी सिस्टम के ऊपर वर्क कर सकते हैं। पहली बात तो जब मैं वर्क करूंगा तो वो इकलौता एक फोर्स नहीं होगा, हो सकता है चार पांच फोर्सेस मिलकर के वर्क कर रहे हो। तो हमें यहाँ पे पहली बात लिखना चाहिए work done net, total work, जितने भी फोर्सेस ने वर्क किया उन सबको ऐड कर लो, वो हो जाता है वर्क नेट, और इसकी वैल्यू हो जाती है चेंज इन काइनेटिक एनर्जी के बराबर। अब वर्क डन किसके कारण हो सकता है? ये हो सकता है लेट से हमने देखा था एम जी के कारण आ रहा था, नॉर्मल फोर्स हो सकता है, टेंशन फोर्स हो सकती है, फ्रिक्शन हो सकता है, सूडो फोर्स हो सकता है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती है, उससे आप पता कर सकते हो। अभी हम बहुत सारे तरीके से वर्क डन निकालना सीख चुके हैं, और भी एक तरीका हो सकता है जिससे आप वर्क डन निकाल सकते हो। क्या चीज़ होती है वो? Integral F dot D S, ये भी हमने देखा था। तो अब ये एक और चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, this is also area under F X graph, है ना। ऐसे भी सवाल आए हैं, अभी हम वो वाला सवाल भी कर लेंगे। अच्छा, चेंज इन काइनेटिक एनर्जी क्या होती है? चेंज इन काइनेटिक एनर्जी हमेशा होती है हाफ एम वी स्क्वायर, या फिर इसी को लिखने का और एक तरीका क्या हो सकता है, P square upon two M. तो बस यही है हमारी work energy theorem. इस पे बेस्ड बहुत सारे सवाल आते हैं, तो एक क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं। A cricket ball of mass 15 kilogram is thrown vertically up by a bowling machine so that it rises to a maximum height of 20 meter after leaving the machine. तो यहाँ पे ये चीज़ें समझना बहुत ज़रूरी है, कब आफ्टर है, कब बिफोर है, क्या है। तो हमारे पास कोई मशीन होगी इस तरीके से, मशीन में से बॉल को फेंका जाता है और बॉल मशीन से निकलने के बाद ऊपर जाती है कितनी, 20 metre. Okay, if the part pushing the ball applies a constant force F on the ball and moves horizontally a distance of 0.2 meter while launching the ball, the value of F is. तो यहाँ पे हो क्या रहा होगा, अब देखो हॉरिजॉन्टली मूव करती है बॉल और फिर भी ऊपर फेंक जाता है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके का मैकेनिज्म हो सकता है, I don't know कैसे बनाई होगी, इसमें कुछ तो मशीन लगी होगी जिसके कारण यहाँ से इस तरीके से फोर्स लगता है। फोर्स लगता है तो वो थोड़ा सा यहाँ से यहाँ तक डिस्प्लेस होती है और फिर यहाँ से उसका डायरेक्शन ऊपर की तरफ बदल दिया जाता होगा, कुछ ऐसे लगा दिया होगा स्लोप से, तो उसके बाद वो इस तरीके से फेंक जाती है। ऑलराइट, तो अब यहाँ पर करना क्या है, देखो वर्क डन, पहले तो ये बताओ इसकी स्पीड कितनी होगी। यहाँ पर, यहाँ पर रेस्ट से स्टार्ट हुई थी, काइनेटिक एनर्जी यहाँ पर थी ज़ीरो, यहाँ पर कुछ काइनेटिक एनर्जी हमारे पास आने वाली है, तो आपको के फाइनल पता होना चाहिए। उसके बाद आपको देखना है कि इस फोर्स ने कुछ डिस्प्लेसमेंट कराया, डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू है 0.2 मीटर। आपको देखना है work done net will be equal to change in kinetic energy. इस पर्टिकुलर पॉइंट पर काइनेटिक एनर्जी कितनी है वो कैसे पता करोगे, उसके लिए आपको ये इन्फॉर्मेशन का यूज़ करना पड़ेगा कि भाई 20 मीटर ऊपर जाती है, जब 20 मीटर ऊपर जा सकती है तो नीचे आते समय उतनी ही वेलोसिटी हो जाती होगी, तो वेलोसिटी भी पता चल जाती है हमें। वेलोसिटी की वैल्यू होगी under root two G H. अब तो ऑलमोस्ट सब कुछ हो ही गया है, वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो।
इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। तो यहाँ पर देखो हमारे पास kinetic energy final, kinetic energy final का मतलब आफ्टर द मशीन, जस्ट उसके बाहर हम निकले ना इस पॉइंट पे जो काइनेटिक एनर्जी है उसकी वैल्यू जाती है half m v square which is equal to half, mass की वैल्यू है point one five into v square की वैल्यू कितनी है, ये वाली वैल्यू जाएगी तो वो जाएगा two into g into h, two into g की वैल्यू है टेन, एच की वैल्यू है ट्वेंटी। यहाँ से इसका जो मैग्नीट्यूड आ जाता है देखो वो कितना आ जाता है, ये दो ज़ीरो मिलकर के पॉइंट हटा देंगे यहाँ से, fifteen into two, this turns out to be thirty joule. Thirty joule की हमारे पास काइनेटिक एनर्जी फाइनल है। काइनेटिक एनर्जी इनिशियल की वैल्यू रही होगी ज़ीरो, यहाँ पर रही थी। तो work done net, work done net is equal to delta K, work done is equal to F into S is equal to thirty joule. F की वैल्यू आ जाती है थर्टी डिवाइडेड बाय एस और डिस्प्लेसमेंट कितना हुआ यहाँ पर पॉइंट टू मीटर, तो ये आ जाता है हमारे पास thirty upon point two which is equal to three hundred by two which is equal to one fifty newton. Option number A is our correct answer. अब इसी सवाल को मॉडिफाई किया जा सकता था, यहाँ पे ये हॉरिजॉन्टली मूव हो रहा था, उसकी जगह वर्टिकली मूव हो सकती थी। अगर वर्टिकली मूव होती तो अब वो क्वेश्चन मॉडिफाइड हो जाता है, तो मैं उसका डायग्राम में यहाँ पे थोड़ा सा बना देता हूँ इस तरीके से। फिर हमारे पास फोर्स लग रहा होता एफ, है ना, फिर हमारे यहाँ से डिस्प्लेसमेंट होता पॉइंट टू मीटर। इस पर्टिकुलर केस में हमें वर्क डन बाय ग्रेविटी को भी कंसिडर करना पड़ता, तब हमारी इक्वेशन क्या बन जाती, work done by F plus work done by gravity will be equal to change in kinetic energy. अच्छा, काइनेटिक एनर्जी तो उतनी ही चाहिए यहाँ पर हमें, अगर इस बॉल को इतना ऊपर तक जाना है तो काइनेटिक एनर्जी जो चाहिए वो तो अभी भी थर्टी ही आने वाली है। इस केस में हमारे पास आंसर क्या आ जाता है, वर्क डन बाई फोर्स की वैल्यू होती है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू कितनी है point two plus work done by gravity कितना हो जाएगा। यहाँ पे ग्रेविटी नीचे की तरफ फोर्स लगा रही थी, डिस्प्लेसमेंट ऊपर हो गया तो नेगेटिव वर्क होने वाला है, उसकी वैल्यू हो जाती है एम जी एच। मास की वैल्यू है पॉइंट वन फाइव, जी की वैल्यू है टेन और एच की वैल्यू है point two metre is equal to thirty. यहाँ से अब आप सॉल्व करोगे तो बेसिकली हमारे पास आंसर इस केस में जो आ जाता है, फोर्स की वैल्यू आती है वो one fifty one point five newton. उस केस में हमारे पास ऑप्शन नंबर डी आंसर आता, लेकिन अभी हमारा आंसर ये वाला है हॉरिजॉन्टली वाले केस में। यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टली है ना, इसको वर्टिकली कर दो तो आपका आंसर ये आ जाएगा। तो ये आपको समझ में आना चाहिए कौन कौन से फोर्सेस को लेना है। हमें वर्क डन नेट कंसिडर करना होता है।
An object of mass 500 gram initially at rest is acted upon a variable force whose x component varies with x in the manner shown. हमें फोर्स का और x का ग्राफ दे दिया है, टाइम का ग्राफ नहीं है ये। The velocities of the object at point x is equal to 8 and x is equal to 12 meter will be यहाँ पर, और यहाँ पर हमारे पास वेलोसिटी कितनी होगी। अच्छा, यहाँ से स्टार्ट हुई थी रेस्ट से, हमें करना क्या है इस केस में, वर्क डन नेट की वैल्यू होती है delta kinetic energy, change in kinetic energy. Kinetic energy initial है तो हमारे पास इसकी वैल्यू आ जाती है half m v square, final velocity, sorry final kinetic energy minus initial kinetic energy. तो वर्क डन नेट क्या होता है? वर्क डन नेट होता है हमारे पास integral F dot d x, है ना। तो यहाँ पर ये हो जाता है area of F x graph. कौन सा वाला एरिया होगा, आपको ये वाले एरिया कैलकुलेट करने हैं। एक बार यहाँ से यहाँ तक एरिया कैलकुलेट करोगे तो आप एक वेलोसिटी निकाल पाओगे, दूसरी बार में आपको टोटल यहाँ तक का एरिया कैलकुलेट करना है, नीचे वाले एरियाज नेगेटिव होते हैं। दो अलग अलग वेलोसिटीज़ निकलेंगी। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। कैसे आया? पहले इस एरिया को हम सेगमेंट में बांटें या डायरेक्ट सॉल्व करना शुरू करें। देखो ये वाला एरिया हो जाता है हमारे पास 20 मल्टीप्लाइड बाय 5, 20 मल्टीप्लाइड बाय 5, ये वाली वैल्यू हो जाती है 100। फिर हमारे पास ये है 10 into eight minus three, this becomes 30। फिर ये वाला एरिया देखो, इसमें ये एक रेक्टेंगुलर पोर्शन है, 2 इंटू माइनस का 20, तो ये वाली वैल्यू हो जाती है हमारे पास माइनस फोर्टी। ये वाला एरिया कितना हो जाएगा, देखो 20 और 25, ये हाइट है हमारे पास 5, ये है 2, तो इसकी वैल्यू हो जाती है 5 into two into half, half भी लगता है ना, ट्राइंगल है, तो इसकी वैल्यू हो जाती है फिर से माइनस फाइव। और ये हमारे पास जो फाइनली वैल्यू आने वाली है ये हो जाएगी two into ten, this is equal to 20। अब मैं देखता हूँ वेलोसिटी एट 8, उसकी वैल्यू कितनी आ जाने वाली है, वो आ जाएगी वर्क डन नेट, यहाँ तक वर्क डन कितना हुआ है 100 plus thirty is equal to one thirty is equal to half into mass की वैल्यू है half into v at eight का स्क्वायर। हमने वेलोसिटी एट 8 कैलकुलेट कर लेंगे यहाँ से। वेलोसिटी एट 8 की वैल्यू आ जाती है 2 अंडर रूट ऑफ 130। अब इसको अप्रॉक्सीमेशन करने की कोशिश करते हैं, ये वाली वैल्यू कितनी आ रही है 130 है, तो ये 11 से बड़ा है, 12 से छोटा आने वाला है, तो 11 into two twenty two plus something हमें वैल्यू दिखने वाली। तो हमारे पास अब दो ऑप्शन आ गए, डी या सी हो सकते हैं, हमारे पास ये दो ऑप्शन नहीं होने वाले। ऑल राइट, अब वेलोसिटी एट 12 उसको आप कैलकुलेट करना चाहोगे तो हमारे पास जो टोटल वर्क डन यहाँ तक हुआ है वो कितना हुआ है, this plus this plus this plus this plus this, उसकी वैल्यू आ जाती है hundred plus one thirty, sorry hundred plus thirty minus forty five.
प्लस ट्वेंटी, तो इसकी वैल्यू आती है one thirty minus twenty five is equal to one zero five. तो वेलोसिटी एट ट्वेल्व की जो वैल्यू होगी ना वो हो जाएगी two under root of one zero five, है ना। हाफ एम को कंसिडर करोगे तो ये वाली वैल्यू आती है। एग्जैक्टली सेम चीज़ यहाँ हम कर रहे हैं। और हम देखते हैं V twelve is less than V eight. कैसे? ट्वेल्व पे वेलोसिटी आ रही है two root one zero five, यहाँ पे थी टू रूट वन थर्टी, तो ये वाली बड़ी है, दूसरी वैल्यू इससे छोटी आनी है, तो ट्वेंटी टू से छोटी कौन सी होगी? इसमें दोनों करेक्ट है ये हमारे पास, छोटी इसमें आ रही है, तो यही हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। हमें दूसरा ऑप्शन सॉल्व करने की भी ज़रूरत नहीं है, आप चाहो तो न्यूमेरिकल कैलकुलेशन कर लो, लेकिन इस तरीके से ग्राफ बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं। A body of mass 2 kilogram moving under a force has relation between displacement x and time t as x is equal to t cube by 3, where x is in meter and t is in second. The work done by the body in the first 2 second will be. पहले इस क्वेश्चन को समझते हैं। हमें एक रिलेशन दे दिया है क्या, x is equal to t cube divided by 3। पहले तो ये समझो कि कोई भी बॉडी इस तरीके से मूव क्यों करती है, किसने बोला इसको इस तरीके से चलने के लिए, तो ज़रूर उसके ऊपर कोई इस तरीके से फोर्सेज लगाए जा रहे होंगे जिसके कारण वो इस रूल को फॉलो कर रही है। वो जो फोर्स लग रहा है वो उस पर कुछ वर्क भी करता होगा और वही वर्क हमसे यहाँ पर पूछ लिया गया। तब उसको आप किस तरीके से पता कर सकते हो? देखो इसको सॉल्व करने का तरीका होगा, या तो आप अज्यूम करो कि force is a function of time t और force can be a function of x, या ऐसी कोई चीज़ें हो सकती है। फिर आप इंटीग्रेट करोगे, एफ डॉट डी एक्स करोगे, है ना, लिमिट्स वगैरह आपको रखनी पड़ेंगी सोच के क्या रखें। या फिर दूसरा तरीका, work done net is equal to change in kinetic energy. ये कैलकुलेट करना अगर मुश्किल हो रहा है तो ऐसे केस में हम क्या ये पता कर सकते हैं? बहुत आसान है। एक्स हमें टाइम का फंक्शन दिया हुआ है, तो क्या मुझे वेलोसिटी पता है? वेलोसिटी पता है तो काइनेटिक एनर्जी पता है। वीडियो को पॉज करो, क्वेश्चन को सॉल्व करो। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है बी। हमारे पास वेलोसिटी आ जाती है d x upon d t, तो उसकी वैल्यू आ जाती है three t square upon three which is equal to just t square. Velocity आ गई है तो काइनेटिक एनर्जी में जो चेंज है, kinetic energy final minus kinetic energy initial. अच्छा, काइनेटिक एनर्जी फाइनल की वैल्यू है वो हो जाती है हाफ एम, अच्छा वो तो कॉमन निकालो दोनों में से, we two square, two second पे वेलोसिटी कितनी आ जाती है फोर, है ना, तो फोर का स्क्वायर माइनस ज़ीरो सेकेंड पे वेलोसिटी होती है ज़ीरो, तो इसकी वैल्यू हो जाती है हाफ इंटू मास की वैल्यू है कितनी टू इंटू फोर का स्क्वायर, ये तो आ गया बड़ी आसानी से सिक्सटीन जूल। बहुत ही आसान आंसर था, है ना। ज़्यादा ये सब दिमाग हमेशा नहीं लगाना चाहिए, कभी-कभी सिंपल रास्ते भी होते हैं।
कितना भी वर्क कर लो, काइनेटिक एनर्जी मेरी बढ़ नहीं पा रही है, सब्सक्राइबर्स बढ़ नहीं रहे हैं, तो वैसे सब्सक्राइबर पोटेंशियल एनर्जी में काउंट होगा। खैर जिसमें भी काउंट हो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना चैनल को, इस चैनल को नहीं <laughs> इसको तो करना ही है, मेरे Vlogging Channel को भी सब्सक्राइब करो, लिंक इज इन द डिस्क्रिप्शन में। और <laughs> अच्छा, ये वीडियो एक एक्चुअली छोटा सा वीडियो है, पूरी की पूरी crash course है, उसका छोटा सा पार्ट है, लिंक इन द डिस्क्रिप्शन। एक महीने दो दो घंटे की क्लासेस हुई हैं और उसमें कंप्लीट physics का course with lot of PYQs, तो उसको ज़रूर देखना। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि इस क्यू आर कोड को स्कैन करके कुछ अमाउंट डोनेट कर दो ताकि मैं और भी अच्छा कंटेंट आपके लिए ला पाऊँ। हम मिलेंगे अगले वीडियो में।